Hello friends, welcome to Well Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं Chicken triple rice और ये मैं आपको नॉनवेज में बनाना बताऊंगी, लेकिन आप इसे वेज में भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये रेसिपी मुझे सजेस्ट की है मिसेस फुलारा ने। इन्होंने मुझे वेज triple rice में ये रेसिपी सजेस्ट की थी। मैंने कुछ मॉडिफिकेशंस करके अपने तरीके से चिकन में ये डिश बनाई है। सो आंटी, आज आपने बहुत ही अच्छी डिश सजेस्ट की है और Well Kitchen टीम ने इस डिश को सिलेक्ट भी किया है। सो फ्रेंड्स, सपोर्ट हर, इस वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमें triple rice बनाने के लिए जितने भी सारे वेजिटेबल्स चाहिए वो मैंने इधर रखे हैं। इधर मैंने ली है कैबेज, कैबेज को मैंने चॉप कर लिया है। और ये है कैरेट, कैरेट को भी मैंने चॉप कर लिया है। ये है कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च, ये भी चॉप की हुई है। और ये है स्प्रिंग ऑनियन का वाइट पार्ट। इधर मैंने लिया है स्प्रिंग ऑनियन का ग्रीन पार्ट। और ये है बॉइल्ड एंड श्रेडेड चिकन। तो इधर मैंने ली है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने 1.5 टेबलस्पून जितना ऑयल लिया है और इसको गर्म करने के लिए रखा है। इधर मैं नॉन स्टिक कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ तो ऑयल मुझे कम लगेगा। अगर आप कोई और वेसल यूज़ करते तो ऑयल ज़्यादा ले। जैसे ही ऑयल गर्म होगा मैं इसमें ऐड करूँगी जिंजर गार्लिक और चिली की पेस्ट। इधर मैंने इस बोल में जिंजर गार्लिक एंड चिली की पेस्ट ली है। इधर मैंने 4 से 5 चिलीज़ ली है और 15 टू 20 गार्लिक के क्लोव्स लिए हैं और एक बड़ा सा जिंजर लिया है और इसकी पेस्ट बना ली है। और इस पेस्ट को भी मैं 3 पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगी क्योंकि हमें triple rice में 3 अलग अलग राइस बनाने हैं। सो इधर एक पार्ट मैं अभी ऐड करूंगी। फर्स्ट हम बना रहे हैं वाइट राइस। अब मैं इसमें डाल रही हूँ शिमला मिर्च। शिमला मिर्च के भी मैंने 3 पार्ट्स किए हैं। कैबेज, कैरेट और ये सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेना है अच्छे से। अब मैं इसमें ऐड करें 1 स्पून जितना black pepper powder, same amount में वाइट पेपर पाउडर, थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियन मैं अभी ऐड कर रही हूँ। चिकन को भी मैंने 3 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। एक पार्ट मैं अभी ऐड कर रही हूँ। आप इधर चिकन को टोटली स्किप कर सकते हैं अगर आपको वेज बनाना है तो।
अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ग्रीन चिली सॉस। इधर मैंने 1 टेबलस्पून जितना ग्रीन चिली सॉस ऐड किया है। सोया सॉस मैंने इधर ऐड किया 1 टेबलस्पून जितना, अगेन क्योंकि वाइट राइस में हमें सोया सॉस ज़्यादा यूज़ करना होता है। स्वाद अनुसार नमक। तो यह मसाला हमारा रेडी है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ राइस। राइस को मैंने बॉईल कर लिया है। सो ये हमारे वाइट राइस अब पूरी तरह से रेडी है। सो वाइट राइस हमारे रेडी हो गए हैं। अब मैं बना रही हूँ ग्रीन राइस और इसके लिए मैं इधर ऐड कर रही हूँ 1 टेबलस्पून जितना ऑयल। ऑयल को हमें पहले एज यूजुअल हीट करना है। जिंजर गार्लिक और चिली पेस्ट का सेकेंड पार्ट अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नीम पत्ती यानी कि कड़ी पत्ते, स्प्रिंग ऑनियन का वाइट पार्ट, कैबेज, शिमला मिर्च, कैरेट और chicken, white pepper, black pepper. इधर मैं ऐड कर रही हूँ ग्रीन मुगल मसाला। आप इधर कोई भी मसाला ऐड कर सकते हैं ग्रीन, लेकिन मैं ये प्रेफर कर रही हूँ ज़्यादा। ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, लेकिन ये मेरी अपनी चॉइस है। मुझे ये मसाले का टेस्ट बहुत पसंद है। अब मैं इधर थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सोया सॉस। इधर हम थोड़ा कम सोया सॉस डालेंगे। ग्रीन चिली सॉस, अजीनोमोटो यानी कि चाइनीज सॉल्ट, स्वाद अनुसार नमक। अब मैं इधर ऐड कर रही हूँ राइस।
सो ये अब हमारे ग्रीन राइस भी रेडी है। अगेन मैंने इस कढ़ाई को गरम करने के लिए रखा है, अंदर 1 टेबलस्पून जितना ऑयल डाला है और अब मैं डाल रही हूँ जिंजर गार्लिक और चिली की पेस्ट। अब मैं इसमें सारे वेजिटेबल्स ऐड कर रही हूँ, चिकन भी ऐड कर रही हूँ, ब्लैक पेपर, थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियन। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सोया सॉस। इसमें हम बहुत ही कम सोया सॉस ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शेजवान सॉस, 1 टेबलस्पून जितना शेजवान सॉस ऐड किया है, रेड चिली सॉस, थोड़ा सा विनेगर, रेड फूड कलर, स्वाद अनुसार नमक और अब हम इसमें ऐड कर देंगे राइस। सो ये हमारे रेड राइस भी अब रेडी है। सो फ्रेंड्स, मैंने सेम पैन ली है और अब इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है। ऑयल गरम करके मैं इसमें डाल रही हूँ बीटेड एग। इधर मैंने एक अंडे को अच्छे से बीट कर लिया है और अभी अंडा डाल रही हूँ। सो ये हमारा अंडा भी अब रेडी। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमारे तीनों कलर के राइस रेडी है, वाइट, ग्रीन एंड रेड। अब हम इसे सर्व करते हैं। सो फ्रेंड्स, इसके दूसरे भी मेथड है सर्व करने के लिए। जिस तरह से हम बिरयानी में लेयर्स करते हैं, आप इधर तीनों राइस के लेयर्स करके इसे दम पर रख सकते हैं, यानी कि गरम रख सकते हैं। ये देखिए, इधर मैंने इसी तरह से यही प्रोसेस फॉलो की है हाफ राइस के लिए।
सो ये हमारे triple rice अब रेडी है और आप इसे इस तरह से सर्व कर सकते हैं या फिर अपने मनपसंद 3 अपवर्ड लेयर्स में भी सर्व कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। जैसा कि आप सबको मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि ये हमारी डे 6 Well Kitchen कॉन्टेस्ट की स्पेशल डिश है और ये सजेस्ट की है मुझे मिसेस कुलसुम फुलारा ने। And one more thing friends कि मिसेस फुलारा हमारे Well Kitchen कॉन्टेस्ट की मोस्ट एक्टिव पार्टिसिपेंट है। फर्स्ट डे से लगाकर आज डे 6 तक वो कंटिन्यूअसली डेली बहुत ही सारी वैरायटीज ऑफ डिशेस हमारे साथ शेयर करती है, सजेस्ट करती है और आज फाइनली Well Kitchen टीम ने उन्हें सिलेक्ट की है। So congratulation Mrs Fulara and aunty, I hope कि आप Well Kitchen कॉन्टेस्ट में ज़रूर विन होंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Good bye friends.